गाइस, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मसल बिल्डिंग के लिए आपको पूरे दिन में कितना प्रोटीन इंटेक रखना चाहिए, कितना प्रोटीन इंटेक ऑप्टिमल होता है पूरे दिन में मसल बिल्डिंग के लिए। लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था कि क्या हाई प्रोटीन डाइट से कुछ हेल्थ रिस्क होता है या नहीं। बहुत सारे लोगों के मन में यह डाउट था कि हाई प्रोटीन डाइट लेने से किडनी डैमेज, हार्ट डिसीज और कैंसर जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आप लोगों के मन में भी वैसा डाउट है और आप लोगों ने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो मैंने उसके लिंक आई बटन पर डाल दी है, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज की वीडियो से गाइस। तो सबसे पहले आप एक चीज़ जानें कि आरडीए के अनुसार हर ह्यूमन बीइंग को 0.8 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के अनुसार प्रोटीन कंज्यूम करना चाहिए। और ये जो आरडीए की लिमिट है ना, ये minimum basic nutritional requirement meet करने के लिए, मतलब मिनिमम आपको 0.8 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन चाहिए ताकि आप बीमार ना पड़ें, आप सिक ना पड़ें। पर अगर आप मसल बिल्डिंग की ओर एम कर रहे हैं, अगर आप मसल हाइपरट्रॉफी के लिए ट्रेन कर रहे हैं, इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा प्रोटीन चाहिए, आरडीए के लिमिट से ज़्यादा प्रोटीन चाहिए ताकि आप उस इंटेंस ट्रेनिंग से रिकवर कर पाएँ और अपने बॉडी में लीन मसल टिश्यू डेवलप कर पाएँ। ठीक है, अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले दो चीज़ें आप लोगों को बताना चाहता हूं जो कि बहुत ही ज़रूरी है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जितनी भी स्टडीज़ प्रोटीन रिक्वायरमेंट और मसल गेन को लेके हुई है, उन सारे स्टडीज़ में इंडिविजुअल के बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कैलकुलेट की गई है। किसी भी स्टडी में ये नहीं देखा गया है कि उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के पूरे दिन के कैलोरी इंटेक से कितना परसेंटेज कैलोरी जो है प्रोटीन से आ रहा है। ठीक है, सारी जो रिसर्चेज होती हैं उसमें इंडिविजुअल का बॉडी वेट कंसिडर किया जाता है एक optimal protein intake muscle gain को निकालने के लिए। एक तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। दूसरी चीज़ आप एक ये भी ध्यान रखिए कि बहुत सारी जो स्टडीज़ हुई हैं, मतलब प्रोटीन इंटेक और मसल बिल्डिंग को लेके न्यूमरस स्टडीज़ हुई हैं, नंबर ऑफ स्टडीज़ हुई हैं, और सारी स्टडीज़ में थोड़ा बहुत रिजल्ट इधर उधर पाया गया है, मतलब सारी स्टडीज़ में डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट पाया गया है। इसीलिए इस वीडियो के अंत में मैं आपको एक रेंज बताऊंगा, एक ऑप्टिमल रेंज बताऊंगा जो कि सबसे बेहतर होगी आपको पूरे दिन में प्रोटीन इंटेक पूरी करने के लिए, मसल बिल्डिंग के लिए। तो चलेगा शुरू करते हैं, बात करते हैं कुछ रिसर्चर्स की, तो American College of Sports Medicine, Academic of Dietetic and Nutrition और डाइटिशियंस ऑफ कनाडा के अनुसार आपको पूरे दिन में 1.2 ग्राम पर केजी टू 2.0 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के अनुसार प्रोटीन कंज्यूम करना चाहिए, ताकि आप बहुत ही अच्छी तरीके से मसल हाइपोट्रॉफी यानी कि रेजिस्टेंस ट्रेनिंग वाली सेशन से रिकवर कर पाएं और अपने बॉडी में लीन मसल टिश्यू डेवलप कर पाएं। और ये जो रेंज है ना 1.2 टू 2.0 ग्राम पर KG of body weight protein, ये रेंज एक और रेस्पेक्टेबल जर्नल से काफी मैच करती है। वो जर्नल है International Society of Sports Nutrition. तो ISSN के हिसाब से भी आपको पूरे दिन में 1.4 टू 2.0 ग्राम पर KG of body weight protein consume करना चाहिए मसल बिल्डिंग के लिए। तो गाइस ये तो बात हो गई कुछ रेस्पेक्टेबल जर्नल की। अब एक चीज आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, आज तक की हिस्ट्री में जो प्रोटीन रिक्वायरमेंट और मसल गेन को लेकर सबसे कॉम्प्रिहेंसिव मेटा एनालिसिस हुई है, जिसमें 49 स्टडीज को एनालाइज किया गया था और इसमें 1863 पार्टिसिपेंट्स थे। तो इस मेटा एनालिसिस के अकॉर्डिंग एक optimal protein intake muscle building के लिए पूरे दिन में आपका होना चाहिए 1.6 grams to 2.2 grams पर KG of body weight. Please note, इस 49 स्टडीज में जो 45 स्टडी थी वो न्यूबी के ऊपर थी और 4 स्टडीज एडवांस लिफ्टर के ऊपर थी। तो यहां पे मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप न्यूबी हैं, अभी अभी जिम स्टार्ट कर रहे हैं, बिगिनर हैं, तो आप 1.6 ग्राम्स पर केजी ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से पूरे दिन में अपना प्रोटीन इंटेक करें। अगर आप एडवांस लिफ्टर हैं तो आप 2.2 ग्राम, जो इस लिमिट की मैक्सिमम रीच है, वहां तक भी जा सकते हैं। और ये जो 1.6 ग्राम टू 2.2 ग्राम्स है, इसको मैक्सिमम रिसर्चेस जो है सपोर्ट करती हैं। तो एक आइडियल मसल बिल्डिंग के लिए प्रोटीन इंटेक आपको रखना है 1.6 grams to 2.2 grams पर केजी ऑफ बॉडी वेट। अब आ, क्या इससे भी ज्यादा आ, कोई स्टडी हुई है जिसमें पार्टिसिपेंट ने इससे भी ज्यादा प्रोटीन लिया है, 1.6 से 2.2 ग्राम से भी ज्यादा प्रोटीन लिया है और भी हाई प्रोटीन कंज्यूम किया है? तो जी हाँ, इसके अलावा भी कुछ ऐसी स्टडीज हुई हैं जिसमें बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोटीन का इंटेक जो है पार्टिसिपेंट ने किया है। For example, Journal of International Society of Sports Nutrition में दो स्टडी ऐसी हुई थी जिसमें पार्टिसिपेंट ने 3.3 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन कंज्यूम किया था और 4.4 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन कंज्यूम किया गया था। और इन दोनों स्टडी में यह देखा गया कि जो एडिशनल प्रोटीन कंज्यूम किया गया है, मतलब 1.6 से 2.2 ग्राम के ऊपर अगर प्रोटीन कंज्यूम किया है तो उसमें मसल बिल्डिंग को लेके कोई भी एडिशनल बेनिफिट नहीं देखा गया है। पर ऐसी हाई प्रोटीन डाइट से आपका जो फैट है, जो फैट है वो स्लाइटली और रिड्यूस होता है और फ्यूचर में बढ़ता नहीं है। तो ये बेनिफिट जो है देखा गया है अगर आप 1.6 से 2.2 ग्राम्स प्रोटीन से ज्यादा पर डे में कंज्यूम करते हैं तो आप में फैट रिडक्शन में थोड़ा बहुत बेनिफिट देखा गया है।
और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया भी था बहुत टाइम पहले, मैंने अपने चैनल पे एक ग्लूकोनियोजेनेसिस डाइट प्लान बनाया था जो आज की डेट में अवेलेबल नहीं है। तो उस डाइट प्लान में मैंने आप लोगों को ये बताया भी था कि इसमें प्रोटीन बहुत ही हाई रखना पड़ता है। उससे फ़ायदा ये होता है कि अगर आप एक ऐसे इंडिविजुअल हैं कि आपके बॉडी में आ, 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 थोड़ा बहुत फैट है, मतलब आप नॉर्मल फैट रेंज के अंदर हैं पर आपके एब्डोमिनल में थोड़ा बहुत फैट दिखता है, तो ऐसी हाई प्रोटीन डाइट रखने से आप उस फैट को भी कम कर सकते हैं। वो वीडियो अभी तो मेरे चैनल पे अवेलेबल नहीं है और मुझे अच्छे से याद है कि मेरे आ, उस डाइट प्लान को एक साउथ इंडियन एक्टर ने भी फॉलो किया था। उसने मुझे इंस्टाग्राम पे बोला भी था थैंक यू सो मच, और उन्होंने मुझसे पूछा था कि आप पर्सनल डाइट प्लान देते हैं, बट खैर मैं वो नहीं देता तो मैंने उन्हें मना कर दिया था। तो आ, ऐसी हाई प्रोटीन डाइट भी आप कंज्यूम कर सकते हैं, इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं हैं, पर मसल बिल्डिंग को लेके एडिशनल बेनिफिट नहीं देखा गया है। अगर आप 3.3 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन कंज्यूम करते हैं या 4.4 ग्राम पर केजी ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन कंज्यूम करते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। कुछ और चीज़ें आप लोग ध्यान रखिए जो मैं अपने पुराने वीडियोस में आप लोगों को ऑलरेडी बोल चुका हूं। देखिए, इस वीडियो से आप लोगों को ये तो पता चल गया कि एक ऑप्टिमल प्रोटीन इंटेक की रेंज हमें 1.6 टू 2.2 ग्राम्स पर केजी ऑफ बॉडी वेट के अनुसार रखना है, पर आपका पूरा दिन का जो प्रोटीन रिक्वायरमेंट इस रेंज के अनुसार आया है, आप उसे इवनली अपने सारे मील्स में स्प्रेड करके खाएं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पूरे दिन का इंटेक प्रोटीन का 150 ग्राम्स आता है और आप पूरे दिन में 5 मील कंज्यूम करते हैं, तो आप हर मील में 30 ग्राम्स प्रोटीन, 30 30 30 30 30 ग्राम्स प्रोटीन लेके कंज्यूम करें। और ये भी इंश्योर करें कि आप हर मील में 20 टू 30 ग्राम्स प्रोटीन कंज्यूम कर रहे हैं for optimal muscle gain benefit, क्योंकि बहुत सारी मल्टीपल स्टडीज जैसे कि American journal of clinical nutrition और ISSN इस रेंज को सपोर्ट करती हैं जो पर मील में आपके होना चाहिए। तो गाइस, उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव बेस्ड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें All About Nutrition. जय।